आज के बेसिक english grammar में आज स्टार्ट करते हैं parts of sentence, वाक्य की भाग। वाक्य के भाग में वाक्य कितने भाग से मिलकर बने होते हैं आज हम यही देखेंगे। तो पहली बात, सेंटेंस क्या होते हैं इसके बारे में मैंने आपको पहले बताया है कि जो हमारा सेंटेंस होता है वर्ड से मिलकर बना मिलकर बना होता है, जिसका कुछ सेंस मतलब मीन्स होता है। चलिए अब स्टार्ट करते हैं parts of sentence के। सब्जेक्ट मतलब जो सेंटेंस का मुख्यतः तीन भाग होते हैं। पहला होता है सब्जेक्ट। सब्जेक्ट का मतलब होता है कर्ता, वर्ब मतलब होता है क्रिया, जिसको हम कर्म, काम या कार्य भी बोल सकते हैं। उसके बाद ऑब्जेक्ट होता है, ऑब्जेक्ट मतलब कारक होता है। पहले चलिए एग्जाम्पल से थोड़ा देखते हैं, उसके बाद हम इसके डेफिनेशन को बताएंगे। Ram is a reading a book. Ram एक किताब पढ़, राम एक किताब पढ़ रहा है, राम एक किताब पढ़ रहा है। तो यहाँ पर पढ़ने का काम कौन कर रहा है? राम। इसलिए राम हमारा क्या हो गया? सब्जेक्ट। और कौन सा काम कर रहा है? पढ़ने का। तो हमारा वर्ब क्या हो गया? रीडिंग। और इज हम भी हमारा वर्ब है, लेकिन ये है हेल्पिंग वर्ब है, स्टेट वाला वर्ब है। उसके बाद क्या है? अ बुक, मतलब पढ़ने का प्रभाव किस पर पड़ेगा? किताब पर, क्योंकि किताब के पन्ने को उल्टेंगे पलटेंगे, इसलिए अ बुक हमारा क्या हो गया? ऑब्जेक्ट। और रीडिंग हमारा क्या हो गया? वर्ब। और राम क्या हो गया? राम हमारा हो गया सब्जेक्ट। वैसे दूसरा एग्जाम्पल, दे प्ले क्रिकेट, वे क्रिकेट खेलते हैं। इसमें खेलने का काम कौन कर रहा है? दे, इसलिए दे हमारा क्या हो गया? सब्जेक्ट। और खेलने का प्रभाव किस पर पड़ेगा? क्रिकेट पर। बल्ले को लेंगे, बाल को लेंगे, उसको टच करेंगे, इसलिए क्रिकेट हमारा क्या हो गया? ऑब्जेक्ट। अब चलिए इसी चीज़ को हम डेफिनेशन दे ये तो अभी एग्जांपल आपको बताएं कि इससे आपको समझ में आए। चलिए सर डेफिनेशन देखते हैं तो ज़्यादा क्लियर हो जाएगा। चलिए डेफिनेशन देखेंगे तो डेफिनेशन वीडियो के लास्ट में पहुंचते पहुंचते आपको सब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट और वर्ब क्या होते हैं ये आपको मालूम चल जाएगा। Subject, subject is the one, subject एक ऐसा शब्द होता है विच, जिसके बारे में वी टॉक अबाउट, वी मतलब हम टॉक अबाउट मतलब बातें करते हैं, और या द वन एक ऐसा शब्द होता है हु परफॉर्म, जो कार्य करता है, इन एक्शन, परफॉर्म मतलब प्रदर्शित करता है, इन एक्शन मतलब कार्य, जो एक कार्य को प्रदर्शित करता है। तो इसका मतलब ये है जो सब्जेक्ट होता है या उस जिसके सब्जेक्ट होता है जो उसके बारे में बात की जाती है या वो किसी कार्य को करता है तो उसको क्या बोलते हैं? सब्जेक्ट। सिंपल सी बात है। चलिए example, Ram is playing the cricket, इसमें खेलने का काम किया जा रहा है और खेलने का काम कौन कर रहा है? राम। इसलिए राम हमारे क्या होंगे?
सब्जेक्ट हो गए। मतलब जिसके बारे में बात की, किसी भी सेंटेंस में जिसके बारे में बात की जाती है या फिर जो किसी कार्य को करता है उसको सब्जेक्ट बोलते हैं। जैसे Ram is a good boy, Ram एक अच्छा लड़का है। इसमें किसके बारे में बात हो रही है? राम के बारे में। राम कोई काम नहीं कर रहा है बल्कि उसके बारे में बात हो रही है कोई एक अच्छा लड़का है। तो यहाँ पर राम हमारा क्या हो गया? सब्जेक्ट। लेकिन इस वाले एग्जाम्पल में, में राम एक कार्य कर रहा है, वो कौन सा काम? खेलने का। तो खेलने का काम कर रहा है और कौन कर रहा है? राम कर रहा है, इसलिए राम ऑब्जेक्ट हो गया। तो सब्जेक्ट का सिंपल सा डेफिनेशन है कि किसी भी सेंटेंस में जिसके बारे में बात की जाती है, जिस जिसके बारे में बात की जाती है या जो किसी कार्य को करता है उसको क्या बोलते हैं? सब्जेक्ट। इसके बाद चल देखते देखते हैं आगे वर्ब। अब आपको समझ में आ गया होगा सब्जेक्ट क्या होता है, आसानी से फाइंड कर सकते हैं हम। उसके बाद वर्ब देखते हैं। वर्ब मतलब क्रिया, क्रिया का मतलब होता है एक्शन बताता है या फिर स्टेट। मतलब वर्ब हमारा एक शब्द होता है, वर्ब वाले डेफिनेशन में हम डिटेल में बताए हैं, यहाँ पर केवल हम छोटा सा पार्ट मतलब छोटे से छोटे में बताएंगे। वर्ब मतलब क्रिया होता है, यह या एक्शन बताएगा या स्टेट बताएगा। पहले चलिए इसके डेफिनेशन को देख दे, लेते हैं। Verb is the one, verb एक ऐसा शब्द होता है विच जो जिसके बारे में डिस्क्राइब वर्णन किया जाता है the action, कार्य का वर्णन करता है और the state of the subject. यहाँ पर सब मतलब सब्जेक्ट द्वारा किए गए कार्य को बताता है या फिर स्टेट को बताएगा। मतलब जो हमारा वर्ब होता है सिंपल सा होता है, एक एक्शन वाला वर्ब होता है, स्टेट वाला। तो हमारा वर्ब सिंपल सा होता है कि वर्ब एक ऐसा शब्द होता है जो या तो स्टेट के एक सब्जेक्ट के स्टेट स्टेट को बताएगा या फिर एक्शन मतलब कार्य को बताएगा। चलिए एग्जाम्पल समझ, राम is sleeping, Ram सो रहा है, यहाँ पर सोने का काम किया जा रहा है और कौन सा कार्य किया जा रहा है रोहन के द्वारा? पहले देखिए स्टेट ऑफ द सब्जेक्ट और एक्शन ऑफ द सब्जेक्ट, या तो सब्जेक्ट के एक्शन कार्य को बताएगा या फिर सब्जेक्ट के स्टेट अवस्था को बताएगा। तो रोहन is sleeping, Rohan सो रहा है, इसमें सोने रोहन, इसमें सब्जेक्ट, इस सेंटेंस में कौन सब्जेक्ट है? रोहन, क्योंकि रोहन सोने का कार्य कर रहा है। तो ये देखिए, तो रोहन कौन सा कार्य कर रहा है? स्लीपिंग, सोने का, इसलिए हमारा स्लीपिंग क्या हो गया? वर्ब हो गया। लेकिन इज लगा है, स्टेट भी बता रहा है, मतलब इसमें दोनों वर्ब है, एक हेल्पिंग वर्ब है, स्टेट वाला वर्ब बोल सकते हैं, दूसरा हमारा एक्शन is सोने वाला। तो यहाँ पर इज भी वर्ब है, स्लीपिंग भी वर्ब है, लेकिन हमारा जो इज है ये स्टेट वाला या फिर बोल सकते हैं हेल्पिंग वर्ब, अवस्था को बता रहा है। स्टेट मतलब होता है अवस्था। तो यहाँ पर इज जो है यहीं पर आवाज होता तो पास्ट को बताता और विल होता तो फ्यूचर को बताता। तो यहाँ से आपको समझ में आ गया कि इसमें टू वर्ब है, एक सोने का कार्य किया जा रहा है और दूसरा इस समय सो रहा है राम, रोहन इस समय सो रहा है, इसलिए यहाँ पे दोनों हमारा क्या है, वर्ब है। और आप सोचते होंगे कि सोना भी वर्ब है, ये कैसे हो सकता है? तो आपको ये पता होना चाहिए, राम इज अस्लीप होता तो सोया हुआ है तब आप बोलेंगे कोई काम नहीं कर रहा, लेकिन सो रहा है तो नींद नहीं आ रही, सोने का प्रयास कर रहा है। तो यहाँ का आपको समझ में आ गया होगा कि जो वर्ब होता है किसी सेंटेंस में या तो एक्शन कार्य को बताएगा सब्जेक्ट के द्वारा, ये मेन पॉइंट है, मतलब सब्जेक्ट के एक्शन कार्य को बताएगा या फिर सब्जेक्ट के स्टेट को बताएगा। अब चलिए देखते हैं ऑब्जेक्ट। ऑब्जेक्ट मतलब होता है कारक। ऑब्जेक्ट is the one, object एक ऐसा शब्द होता है विच जिस जो या जिसके बारे में गेट्स अफेक्टेड प्रभावित किया होता है बाय द एक्शन कार्य के द्वारा और द स्टेट अवस्था के द्वारा ऑफ द सब्जेक्ट मतलब कर्ता के, जो कर्ता के किसी भी सेंटेंस में कर्ता के कार्य, कर्ता द्वारा किए गए कार्य या अवस्था का प्रभाव जिस पर पड़ता है उसको ऑब्जेक्ट बोलते हैं। मतलब सिंपल लैंग्वेज में हम ये बोल सकते हैं कि जो हमारा ऑब्जेक्ट होता है किसी सेंटेंस में सब्जेक्ट द्वारा किए गए कार्य का जिस पर प्रभाव पड़ता है उसी को क्या बोलते हैं, ऑब्जेक्ट। चलिए देखते हैं example. Ram is running on the field, Ram मैदान में, मैदान पर दौड़ रहा है। तो यहाँ पर जब वो दौड़ेगा तो किस पर दौड़ेगा, मैदान पर। जैसे यहाँ इस वाले एग्जाम्पल में समझते हैं तो यहाँ पर दौड़ने का जो प्रभाव होगा किसके ऊपर होगा, मैदान पर, उछलेगा कूदले कूदेगा। तो यहाँ पर फील्ड हमारा क्या हो गया, ऑब्जेक्ट। अब चलिए यहाँ से समझते हैं। Ram is playing the cricket, Ram cricket खेल रहा है तो खेलने का प्रभाव किस पर पड़ेगा, क्रिकेट पर। क्रिकेट खेलेगा मतलब बैट को पकड़ेगा, बॉल को पकड़ेगा। तो किसी भी सेंटेंस में जो हमारा सब्जेक्ट होता है उसका प्रभाव जिस पर पड़ता है, या कार्य का प्रभाव या फिर अवस्था का प्रभाव। यहाँ पर कार्य हो रहा है तो कार्य का प्रभाव किस पर पड़ रहा है, क्रिकेट पर, इसलिए क्रिकेट हमारा क्या हो गया, ऑब्जेक्ट हो गया। ऐसे यदि अवस्था का प्रभाव भी पड़ता है यदि किसी चीज़ पर, किसी शब्द पर, वो हमारा ऑब्जेक्ट हो जाता।